दोस्तों एक सवाल देखते हैं हम लोग सर्कल का यानी वृत्त का। क्वेश्चन कहता है वृत्त के केंद्र से 24 सेंटीमीटर लंबाई वाली जीवा पर 5 सेंटीमीटर लंबाई वाला एक लंब यानी परपेंडिकुलर खींचा जाता है, तो वृत्त का व्यास ज्ञात कीजिए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा। जैसे ये एक वृत्त है दोस्तों, ये इसका सेंटर हो गया, और जीवा क्या होता है कि कोई भी एक ऐसी सीधी रेखा जो एक ओर से परिधि को दूसरे ओर टच करता हो लेकिन केंद्र से नहीं जाता हो, ठीक है। और अगर यदि यहाँ केंद्र से एक अगर हम परपेंडिकुलर खींचते हैं तो एक बात ध्यान रखना कि जिस भी जीवा पर अगर आप लंबवत खींचोगे उस जीवा को आधा आधा हम बांट देगा। अगर ये पूरा 24 दोस्तों तो ये 12 और ये 12 हो गया, इसकी लंबाई तो 5 दिया हुआ है। तो अगर हम ये लंबाई निकाल लें तो आप देख रहे हैं कि केंद्र से कहां तक गया है ये लंबाई, ये गया है परिधि तक। दोस्तों ये क्या हो जाएगा आर, और इस आर को बढ़ा के अगर हम इस और पूरे खींच देंगे, थोड़ा टेढ़ा हो गया, अगर इस और अगर हम पूरा खींच देंगे तो आपको दिख रहा होगा ये क्या व्यास, क्योंकि केंद्र से होते हुए कोई भी रेखा जाएगा सीधी, वो क्या दोस्तों हो जाएगा व्यास। तो ये पांच है, ये बारह है, तो इसका मान होगा तेरह। कैसे निकाल सकते हो, क्योंकि ये एक समकोण त्रिभुज है। देखिए आप ये वाला मान क्या है, ये कर्ण है, तो इसका मान निकलेगा अंडर रूट इन दोनों का स्क्वायर करके जोड़ देना है, तो ये होगा 25 प्लस एक सौ चौवालीस बराबर अंडर रूट एक सौ उनहत्तर यानी तेरह। अगर ये तेरह तो ये भी तेरह होगा भाई, क्योंकि यहाँ से यहाँ त्रिज्या है तेरह, तो भाई ये भी त्रिज्या तो तेरह ही होगा, यानी इसका व्यास डी बराबर 26 सेंटीमीटर। आई बात समझ में, ठीक है। दोस्तों अनुपात का ये सवाल अक्सर लोग एक्स मान के सॉल्व करते हैं, लेकिन आज हम लोग इसे एक स्टेप में सॉल्व करेंगे बिना एक्स माने। कहता है चार अनुपात सात के प्रत्येक पद में कितना जोड़ा जाए कि यह दो अनुपात तीन हो जाए। दोस्तों इस सवाल में घटाने का भी जिक्र अगर होगा तो भी सेम प्रोसेस से बनेगा। देखिए अनुपात दोस्तों है कितना, चार अनुपात सात, और बाद में कितना हो जाना है दो अनुपात तीन। तो आप ये देख लो कि क्या दोनों का जो अंतर है वो सेम है, यहाँ दो का अंतर है, यहाँ चार का अंतर है। जब दोनों में हमको प्रत्येक में कोई समान संख्या जोड़ना है तो दोनों में अंतर बिल्कुल सेम दिखना चाहिए। तो ऐसी स्थिति में क्या करिए कि नीचे का अंतर ऊपर गुना कर दो और ऊपर का अंतर नीचे गुना कर दो, यानी इन दोनों को घटा के ऊपर गुना कर दो, इन दोनों घटा के नीचे गुना कर दो। तो आप पाएंगे कि ये दोस्तों कितना है, चार अनुपात सात ही होगा, लेकिन तीन से गुना करने पर ये छः अनुपात नौ हो जाएगा। आप देखो यहाँ अंतर दो और दोस्तों यहाँ भी अंतर कितना हो गया दो, यानी इसका मतलब है कि इसमें हमको कम से कम दो जोड़ने पर हमको यह अनुपात प्राप्त हो सकता है, ठीक है। दोस्तों इस सवाल को पूछा गया है, ध्यान से बनाइएगा और देखिए आपका अप्रोच कैसा हो कि कंपटीशन में कम टाइम में आप सॉल्व कर सकें।
क्वेश्चन कहता है एक 100 मीटर लंबी ट्रेन किसी टेलीग्राफ खंभे को 10 सेकंड में पार कर सकती है, तो 500 मीटर एक स्टेशन के प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लेगी। अब देखिए, पहले तो ये समझिए कि सवाल में हमको आखिर क्या-क्या आवश्यकता पड़ेगी। आपसे पूछा गया कि लास्ट में कि भाई प्लेटफॉर्म को पार करने में समय क्या लेगी, तो टाइम निकालने के लिए हमारे पास स्पीड का होना बहुत ज़रूरी है और हमको स्पीड किसी भी हाल में दिया नहीं गया है। पहले बोला है कि कोई एक पोल है, इसको कोई ट्रेन जो है पार कर रही है कितना में, 10 सेकेंड में, यही दिया है भाई, हाँ 10 सेकेंड में। और ये ट्रेन की लंबाई दोस्तों कितना है, 100 मीटर। तो एक बात आप ध्यान रखिए कि जब कोई ट्रेन किसी आदमी या किसी पोल को पार करे तो वैसी स्थिति में ट्रेन की लंबाई दूरी में होगी और समय दिया हुआ है तो हम स्पीड निकाल सकते हैं। एक सौ बटा दस काटेंगे तो हमारा आ जाएगा 10 मीटर प्रति सेकेंड। ध्यान रखेंगे टाइम सेकेंड में है और, और जो मीटर में इसका लंबाई दी गई है। अब कहता है कि यही ट्रेन अगर किसी प्लेटफॉर्म को पार करे तो आपको याद रखना है कि जब किसी प्लेटफॉर्म को, किसी सुरंग को, किसी पुल को या किसी दूसरे ट्रेन को पार करे, वैसी स्थिति में ट्रेन की लंबाई उन दूसरे से जुड़ जाएगी। तो 500 प्लेटफॉर्म और 100 ट्रेन, यानी कि अब जो दूरी दोस्तों कितना होगा, 600। और स्पीड आपको दिया गया है तो हम टाइम निकाल सकते हैं भाई। जब टाइम निकालेंगे तो हो जाएगा 600 और स्पीड है 10, यहां से काटेंगे लिखेंगे 60 सेकेंड। अब दोस्तों 60 सेकेंड अगर ऑप्शन में है तो बहुत अच्छी बात है, अगर मिनट में है दोस्तों कितना होगा, 1 मिनट। दोस्तों लाभ हानि का ये सवाल अक्सर आप देखते हैं प्रैक्टिस सेट या एग्जाम में देखते हैं और आप में से कई लोगों को दिक्कत भी है। आइए समझते हैं इसको आसानी से। कहता है एक दुकानदार प्रत्येक सामान के अंकित मूल्य पर 10% की छूट देता है, फुल स्टॉप। 8% लाभ कमाने के लिए प्रत्येक सामान का अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितने प्रतिशत अधिक रखना होगा। अब इस सवाल को हम आपको समझा के बनाते हैं ताकि आप इस सवाल को अच्छे से समझ जाए कि आखिर सवाल कहता क्या है। अब यहाँ जैसे यहाँ देखिए चर्चा किया है प्रत्येक सामान, तो क्वेश्चन में आपको हर एक में आपको प्रत्येक सामान नहीं मिलेगा, केवल वस्तु भी मिल सकता है। तो यहाँ प्रत्येक सामान का कोई मतलब है ही नहीं, वो फालतू का दिया गया है। तो यहाँ दोस्तों देखिए चर्चा क्या हुआ है, क्रय मूल्य और क्या क्या है इसमें, छूट दिया गया है। अगर छूट है दोस्तों तो एमआरपी पक्का होगा, और बिका है लाभ हानि हुआ है तो भाई इसमें सेलिंग प्राइस भी हुआ होगा। सबसे पहले मान लेते हैं कि क्रय मूल्य अगर 100 था और आप बीच में ये छोड़ दो, ये माइंड में लगाओ ही नहीं कि भाई इसमें छूट दिया है कि क्या दिया है। सिंपल समझो कि 8% का अगर लाभ हुआ है तो 100 टका किसी का दाम था और उसको 8 रुपया का लाभ हुआ तो 108 टका में बेचा। इतना तो आप कर सकते हो, है कि नहीं। लेकिन यहां तक आने में डिस्काउंट का भी रोल है, छूट का भी रोल है, ये ध्यान दीजिएगा। और छूट दोस्तों कहां से मिलता है, तो 100 भाग मान लेते हैं हम एमआरपी को भी। देखिए इससे तुलना किए, अब जब हम इससे इसको तुलना करेंगे तो भी हम एमआरपी को 100 मान के ही चलेंगे, क्योंकि यह परसेंटेज की बात है। और अगर इसमें मान लीजिए इसमें एक आदमी 10% का छूट दिया है, ये 100% है, मान लीजिए 10% छूट दिया है, तो भाई कितना परसेंट बिका होगा। अगर आप ही किसी वस्तु का एमआरपी कुछ रखते हैं तो वो 100% है, 10% छूट दिए तो कितना बेचोगे, 90% बेचोगे। तो 90% में बेचा देखा उसको 108 रुपया मिला, बेचा मतलब विक्रय मूल्य। तो अगर हम 9 से काटेंगे, 10 बार में 9 से काटेंगे 12 बार में, 12 गुने 9 108, और 9 से काटेंगे 10 बार में। हमसे हमसे क्या पूछा गया कि भाई कितना परसेंट बढ़ा के रखेगा, तो एमआरपी पता चल जाए तो काम हो जाएगा। क्या इस 10% को हम 100 बना सकते हैं? बिल्कुल, 10 से गुना कर देंगे 100 बन जाएगा। तो 10 से गुना हमको यहाँ भी करना है, हो गया 120। इसका मतलब हुआ कि एमआरपी 120 है। अब आप ये बताओ कि 100 रुपया में खरीदे हो और इसका एमआरपी कितना लिखे हो, 120, तो बढ़ा कितना रहे हो, 20। कहाँ से बढ़ा रहे हो, 100 से। तो 100 से जितना बढ़ जाए उतना परसेंट, 100 से जितना घट जाए उतना परसेंट कमी। तो बताओ एमआरपी कितना बढ़ा के रखा गया है, 20%। I hope कि ये सवाल आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। इसके अलावा इस सवाल में कोई और खास दम नहीं है, ठीक है दोस्तों। आपके सामने एक सवाल है समय और काम का, बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है, आइए इसको सॉल्व करते हैं। कहता है ए और बी एक कार्य को क्रमशः 45 दिन और 40 दिन में पूरा कर सकते हैं। वे दोनों मिलकर कार्य प्रारंभ करते हैं तथा कुछ दिन बाद ए छोड़कर चला जाता है तथा शेष कार्य को बी 23 दिन में पूरा कर सकता है या कर लेता है। तो ए ने कितने दिन के बाद काम छोड़ा? तो आइए पहले क्वेश्चन को समझते हैं। देखिए मान लेते हैं कि यहां से काम शुरू हुआ और मान लीजिए यहां तक आते आते खत्म हुआ है, और कहता है कि अंतिम में जो बी है वो अकेले काम किया है, कितने दिन तक काम किया, 23 दिन तक काम किया। अब इसको कैसे सवाल को बनाना है वो ध्यान समझिएगा। दो आदमी है ए और एक है बी। ए का दिया है 45 दिन और बी का दिया है 40 दिन। अगर हम इन दोनों का एलसीएम निकालना चाहें तो हम कुल काम को निकाल पाएंगे। आठ पंचे चालीस और आठ चौक बत्तीस, बत्तीस और चार छत्तीस। तो दोस्तों आप क्या मानेंगे कि भाई 360 हमारा कुल काम है। इसको आप सामान्य भाषा में समझिए, 360 सेब खाना था। तो अब बताइए कि अगर हम एक दिन का काम निकालना चाहें दोनों का, क्योंकि क्षमता जानने के लिए हमको एक दिन का काम निकालना पड़ेगा। अगर 360 सेब एक खा सकता है 45 दिन में, तो एक दिन में कितना सेब खाएगा?
पैंतालीस से काटेंगे तो आठ बार में, ठीक है, और चालीस से काटेंगे नौ बार में। आई बात समझ में? पैंतालीस से आठ, देखिए आठ पंचे चालीस और बत्तीस से छत्तीस, ठीक है। अब कहता है कि ये दोनों काम जो है एक साथ शुरू करता है, लेकिन काम शुरू तो एक साथ करता है, लेकिन यहां पर बीच में कहीं पर ए भाग जाता है और लास्ट में जो बी है वो अकेले काम करता है। तो बी काम किया है अकेले कितने दिन तक? तेईस दिन तक। तो भाई तेईस दिन तक जो काम करेगा तो बी का क्षमता है खाने का कितना सेब? नौ। तो इसको नौ से अगर गुना करेंगे तो नौ तिया सत्ताईस और नौ दूना अठारह और दो बीस, ठीक है, सत्ताईस अठारह दो बीस, यानी दो सौ सात काम ये अंत में किया है बी अकेला। अगर हम तीन सौ साठ में दो सौ सात अगर माइनस कर दें तो ये बचेगा तीन पाँच एक, एक सौ तिरपन। अब दोस्तों यहां पर इस जगह पर एक सौ तिरपन काम हुआ होगा, क्योंकि दो सौ सात काम तो अकेला भी किया है ना, तो एक सौ तिरपन काम जो किया होगा तो एक सौ तिरपन काम में ए भी था और बी भी था। तो अगर हम एक सौ तिरपन को ए और बी यानी मिला करके सत्रह से भाग कर दें तो सत्रह गुने नौ दोस्तों कितना होता है? एक सौ तिरपन। यानी कि यहां से शुरू होकर के यहां तक जो काम चला होगा, मान लीजिए, या फिर इसको थोड़ा कम करते हैं कि नौ कम ही होगा ना, मान लीजिए यहां तक काम चला था तो इसमें ए और बी था, दोनों शामिल था। उसके बाद यहां से ए छोड़ दिया, तो हमारा क्वेश्चन ही क्या है कि कितने दिन के बाद ए ने काम छोड़ा, तो भाई नौ दिन के बाद ए ने काम छोड़ा। I hope कि आपको क्वेश्चन समझ में अच्छे से आ गया होगा, ठीक है। दोस्तों रीजनिंग में पासा बहुत इंपॉर्टेंट है और उसमें से ये प्रकार आजकल खूब पूछता है, जिसको हम कहते हैं पासा का प्रसार, यानी अंग्रेजी में कहें तो एक्सपांशन ऑफ डाइस। अब दोस्तों इसको सवाल को समझते हुए, अब दोस्तों इस सवाल को समझते हुए आपको ऑप्शन चुनना है कि इसमें से कौन सा इसका उत्तर हो सकता है जब हम इस पासा को मोड़ेंगे। तो इसका बहुत ही बेसिक सा एक कॉन्सेप्ट है, उससे आप समझ लीजिए, ये पासा आराम से बन जाएगा। देखिए ये जो आपको बीच में दिख रहा है जो चार, एक दो तीन चार, यहां आपको अल्टरनेट चलना है, यानी एक का उल्टा कितना होगा छह, और दो का उल्टा दोस्तों कितना होगा पांच, और ये तीन का उल्टा होगा, ये इस प, इस पार में जो भी दिया रहेगा उसका उल्टा होगा उस पार वाला। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम किसी पासा को देखते हैं तो कोई भी दो विपरीत सतह एक साथ हमको नहीं दिखेगी। मतलब ये हुआ कि इन चारों ऑप्शन में से वही उत्तर होगा जिसमें अगर एक होगा तो छह नहीं होगा, अगर दो होगा तो पांच नहीं होगा, अगर चार होगा तो तीन नहीं होगा, यानी ये दोनों एक साथ नहीं होने चाहिए, एक और छह एक साथ नहीं होने चाहिए, दो और पांच एक साथ नहीं होने चाहिए। तो दोस्तों इस तरह का ऑप्शन केवल आपको देखिए बी में दिख रहा होगा, क्योंकि उसमें कोई भी एक या छः हो, तीन या चार हो, दो या पांच हो, ये जोड़ा में से कोई भी एक जोड़ा आपको साथ नहीं दिखेगा। ठीक है, इसका ट्रिक जानना है तो इसका ट्रिक भी बड़ा आसान होता है। देखिए कैसे बनेगा। इसका दूरी निकालने का ट्रिक क्या होता है, जब कभी किसी स्थान से शुरू करके कहीं जाए और फिर वापस उसी स्थान पे आ जाए तो कुल टाइम अगर दिया रहे तब ऐसा होगा कि दोनों स्पीड को ऊपर में गुना कर दो और नीचे दोनों स्पीड को आपस में जोड़ दो, फिर जो टाइम दिया है उससे गुना कर दो। अब देखो बीस गुने और बीस गुने पाँच एक सौ हो गया, और बीस जोड़ पाँच पच्चीस हो गया, और ये चार तो पच्चीस गुने चार एक सौ, तो चार गुने चार सोलह किलोमीटर, ये आपका उत्तर है। बहुत ही आसान तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं, है ना। दोस्तों समय दूरी चाल का ये सवाल अक्सर एग्जाम में देखा जाता है, आइए इसको सॉल्व करते हैं। विनोद ने अपने घर से अपने कार्यालय तक की यात्रा 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से की और 5 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस आया। उसे पूरी यात्रा में 4 घंटे लगे, तो उसके कार्यालय और घर के बीच की दूरी क्या है? आपको एकदम हम आसान और समान तरीके से समझाते हैं, आप समझिएगा पहले। देखिए दोस्तों, आप में से बहुत कोई ऐसे हैं जो कॉम्पिटिटिव मैथ फर्स्ट टाइम भी पढ़ रहे होंगे, इसलिए हम आपको उस हिसाब से समझाएंगे कि सबको समझ में आना चाहिए। जैसे मान लीजिए ये घर है और दोस्तों ये ऑफिस है, उसका कार्यालय, इन दोनों के बीच की दूरी मान लेते हैं हम डी, ठीक है। और घर से जब ऑफिस जा रहा था तो इसका स्पीड तो कितना है, स्पीड है इसका 20 किलोमीटर प्रति घंटा, और इधर से आते समय इसका स्पीड क्या है, 5 किलोमीटर प्रति घंटा। और यात्रा उससे पूरी यात्रा में, यानी यहां से यहां जाने में और फिर ऑफिस से घर आने में टाइम कितना दिया गया है, 4 घंटा। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि घर से ऑफिस जाने का समय और ऑफिस से घर आने का समय अगर दोनों को हम जोड़ दें बराबर हमको 4 घंटा मिलेगा। तो जाते समय क्या होगा बताओ, टाइम दूरी बटा चाल, ध्यान दीजिएगा दूरी क्या है डी और चाल क्या है 20। फिर आते समय सेम दूरी होगा और चाल दोस्तों क्या होगा 5। और अगर इसको इन दोनों समय को जोड़ते हैं तो हमको 4 घंटा मिलता है। बटा में है तो इसको भी बटा में कर देते हैं, इसको सॉल्व कर दीजिए, 5 गुना डी तो फाइव डी और 20 गुना डी तो बीस डी और नीचे बीस पंचे एक सौ और बराबर चार बटा एक। बीस और पाँच पच्चीस डी गुने एक, तो ये डी ही रहेगा, यहां से यहां गुना कर दिए, और और सौ गुने चार सौ, सौ गुने चार, चार सौ हो गया। पच्चीस से काटोगे दोस्तों तो एक ठो सौ में चार, एक ठो सौ में चार गो पच्चीस, चार गो सौ में सोलह गो पच्चीस। तो अब ये बताओ कि डी का मान कितना आया, सोलह किलोमीटर। यही आपका उत्तर है। ठीक है, अगर इसका ट्रिक जानना है तो इसका ट्रिक भी बड़ा आसान होता है। देखिए कैसे बनेगा। इसका दूरी निकालने का ट्रिक क्या होता है, जब कभी किसी स्थान से शुरू करके कहीं जाए और फिर वापस उसी स्थान पे आ जाए तो कुल टाइम अगर दिया रहे तब ऐसा होगा कि दोनों स्पीड को ऊपर में गुना कर दो और नीचे दोनों स्पीड को आपस में जोड़ दो, फिर जो टाइम दिया है उससे गुना कर दो। अब देखो बीस गुने और बीस गुने पाँच एक सौ हो गया, और बीस जोड़ पाँच पच्चीस हो गया, और ये चार, तो पच्चीस गुने चार एक सौ, तो चार गुने चार सोलह किलोमीटर, ये आपका उत्तर है। बहुत ही आसान तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं, है ना। कहता है एक रेलगाड़ी की लंबाई एक सौ मीटर है और वह 36 किलोमीटर प्रति घंटा गति से चल रही है। रेल लाइन के किनारे एक खंभे से गुजरने में रेलगाड़ी को कितना समय लगेगा? बहुत ही आसान क्वेश्चन। बस एक बात का ध्यान रखिएगा कि ट्रेन की पटरी के साइड अगर कोई पोल हो, कोई आदमी हो, तो समझ जाना कि हमको उस पोल उस आदमी से कोई मतलब नहीं है। यानी ट्रेन का जो लंबाई है 100 मीटर, उसी को हम दूरी मान लेंगे। और स्पीड दोस्तों किसमें दिया है, 36 किलोमीटर प्रति घंटा। 36 किलोमीटर प्रति घंटा को जब हम मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे तो ऊपर 5 रखेंगे और नीचे 18। लेकिन कभी-कभी मीटर पर सेकंड से अगर किलोमीटर प्रति घंटा में जाना होगा तो 18 ऊपर कर देना। बड़ा से छोटा जाने में 5 ऊपर, छोटका ऊपर, और जब छोटा मीटर पर सेकंड से किलोमीटर में जाएंगे बड़का में तो 18 बड़ा वाला ऊपर। अब यहां से काटेंगे दो बार में, ये हो गया 10 मीटर प्रति सेकंड। अब भाई टाइम निकालना है तो दूरी बटा स्पीड, यहां से काट दिए और हम ये कह सकते हैं कि भाई 10 सेकंड में पार कर जाएगा। हम थोड़ा सा समझा देते हैं ताकि जो नए विद्यार्थी भी हैं उसको भी ये बातें समझ में आनी चाहिए, वरना आप में से बहुत कोई बहुत तेज है, आप इस क्वेश्चन को देखते ही उड़ा दिए होंगे, है कि नहीं। दोस्तों आप लोग बताइए कि रूट तीन कौन सी संख्या है? क्या यह प्राकृत संख्या है, क्या यह पूर्णांक है, या अपरिमेय है, या संयुक्त है?
दोस्तों सभी को कमेंट करना है कि इसका उत्तर क्या होगा। दोस्तों यह एक अपरिमेय संख्या है और अपरिमेय संख्या किसे कहते हैं? जो करनी से बाहर ना आ पाए या फिर जिसे हम कहते हैं कि पी बटे क्यू के रूप में लिखा ना जा सके। ठीक है, क्वेश्चन कहता है मिस्टर क्लार्क किसी वस्तु को 20% लाभ पर बेचता है। अगर उसने वस्तु को 10% कम दाम में खरीदा होता और 36 रुपये कम में बेचा होता तो मिस्टर क्लार्क को 30% का लाभ मिलता। तो वस्तु की प्रारंभिक क्रय मूल्य क्या था, यानी शुरुआती क्रय मूल्य क्या था। ऐसे सवालों को बनाने के लिए दो सिचुएशन से आपको देखना पड़ेगा, सवाल को आराम से समझिएगा। सबसे पहले दोस्तों क्या करेंगे हम लोग, सीपी मान लेंगे, माना क्रय मूल्य 100, तो भाई इसको 20% लाभ पर बेचा है तो पहला विक्रय मूल्य दोस्तों कितना हो जाएगा 120। अब वो कहता है कि 10% अगर कम में खरीदा होता तो अगर 10% कम करेंगे तो सीपी हमारा दोस्तों दोस्तों कितना हो जाएगा 90। अब इसको कहता है कि 36 रुपया कम में बेचा होता तो 30% का लाभ मिलता। तो अब अगर हम एसपी निकालें 90 का 30% लाभ पर तो 130 हो जाएगा, यहां से कट जाएगा 13 गुने 9 दोस्तों कितना होता है 117, वही होगा जी, ठीक है। अब देखिए ये दोस्तों रहा आपका पहले का विक्रय मूल्य और ये रहा आपका बाद का विक्रय मूल्य। तो इन दोनों में अंतर कितना आया बताइए, तीन भाग का अंतर है ना, इसलिए पैसा में कमी या अधिक दिख रहा है हमको। तो तीन भाग का मान 36, तो एक भाग का मान काटने पे 12, 100 भाग का मान, क्योंकि 100 भाग हम क्रय मूल्य माने हुए हैं, 100 भाग का मान 1200। देखिए आपके ऑप्शन में दिया होगा ऑप्शन नंबर सी, यही इसका आंसर है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों आपके सामने जो सवाल है इसे समय दूरी चाल और ट्रेन दोनों चैप्टर में इसका प्रयोग होता है। आइए समझते हैं कि इस सवाल को कैसे हम लोग आसान तरीके से और एक बार में कम टाइम में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन कहता है दो स्टेशन ए और बी एक दूसरे से 120 किलोमीटर की दूरी पर है। एक मोटरसाइकिल चालक ए से बी की तरफ सुबह सात बजे 25 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलना प्रारंभ करता है, यानी शुरू करता है, और दूसरा मोटरसाइकिल चालक बी से ए की तरफ सुबह आठ बजे 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलना प्रारंभ करता है। तो बताएं वो एक दूसरे से कब मिलेंगी। अब इसी सवाल में आपसे ये भी पूछ सकता है कि बताइए स्टेशन ए से कितनी दूर पे मिला या स्टेशन बी से कितनी दूर पे मिला। तो मैं आपको इस सवाल में सब कुछ क्लियर करूंगा, तो आप थोड़ा सा धैर्य से पूरे सवाल को अच्छे समझ लीजिए, ये टाइप आपका आज क्लियर हो जाएगा। ठीक है, देखिए दो स्टेशन है ए और बी, एकदम ध्यान समझिए, एकदम ध्यान से। इन दोनों के बीच की दूरी दोस्तों दिया गया है 120 किलोमीटर।
एक यहां पर सात बजे निकलता है मोटरसाइकिल और एक निकलता है आठ बजे। एक चीज आप ध्यान रखिएगा कि अगर यदि दूसरा मोटरसाइकिल अगर आठ बजे निकला है तो क्या ये एक घंटा वेट करेगा? आप ही बताइए। दो दोस्त आप लोग हैं और कहीं मिलने का प्लान किए हैं, आप निकले सात बजे और वो निकला आठ बजे, तो क्या एक घंटा वेट किए कि आप एक घंटा चल के जाएंगे और वहीं वेट करेंगे? तो एक घंटा अगर ये यहाँ से चल गया, मान लीजिए यहाँ तक, इसका रफ्तार कितना है पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा, इसका रफ्तार कितना है तीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो हम कह सकते हैं कि जब ये घर से निकल रहा होगा तब तक ये पच्चीस किलोमीटर चल गया, क्योंकि एक घंटा चल गया ना। अब अगर हम यहां से यहां बात करें तो एक सौ बीस में अगर पच्चीस हम घटाएं दोस्तों कितना बच जाएगा पंचानवे। यानी अब ध्यान रखिए कि पूरा का पूरा इस सवाल का खेल इस पंचानवे किलोमीटर पे आके रुक जाता है। अब ये ए जो है यहां पे आ गया, यानी ए नहीं, यहां पर जो मोटरसाइकिल था वो यहां पहुंच गया, लेकिन इसका रफ्तार कितना रहेगा वही पच्चीस रहेगा। अब इधर से इसका दिशा, इधर से इसका दिशा, तो स्पीड जुड़ जाएगा तीस और पच्चीस, पचपन किलोमीटर प्रति घंटा। अब पहले हम टाइम निकालते हैं। टाइम कैसे होगा दोस्तों, दूरी बटे सम, चाल, तो पंचानवे बटा पचपन, पांच से काटोगे उन्नीस बटा ग्यारह। इसको और जब भाग करेंगे तो ग्यारह एकम ग्यारह, आठ बज जाएगा और ग्यारह इतना घंटा हो जाएगा, यानी एक पूर्णांक आठ बटा ग्यारह घंटा के बाद मिलेगा। तो अगर हमसे समय पूछा है कितने बजे मिलेगा, यानी मिलने में ये इसको समय लगेगा, और अब कितने बजे मिलेगा वो समझिएगा क्या करना है। यहां से यहां चल के आया तो यहां तो आठ बज गया था ना, यहां तो आठ बज गया था, तो आठ से एक घंटा और आगे तो नौ हो गया, और ये आठ बटा ग्यारह तो है ही, ये पूरा एक घंटा है और ये भी भिन्न में है, तो पूर्ण मान को पूर्ण मान से जोड़ देंगे और भिन्न को वैसे छोड़ देंगे। ये हो गया क्या दोस्तों, ये हो गया हम लोगों का कितने बजे मिलने का समय। अब यदि मान लीजिए आपसे पूछता इसी सवाल में कि कितनी दूरी पे मिलेगा, तो आप ऐसे निकाल देते कि 25 गुने इतना समय, जैसे आप क्या करते 25 गुने उन्नीस बटा ग्यारह, जो भी समय, जो भी आपका दूरी आता, क्योंकि समय गुने स्पीड क्या दोस्तों क्या दूरी आता है, और ये 25 किलोमीटर और जोड़ देते हैं क्योंकि इतना चल चुका है ना। ये आया था ए से, अगर बी से पूछता तो इस वाले टाइम को हम 30 से गुना कर देते हैं। तो इस तरह के सवाल में इतना काफी होता है, इससे अधिक आपको जानना भी नहीं है इस तरह क्वेश्चंस में, ठीक है
दोस्तों। अगर इसको सॉल्व करने की बात करें तो बड़ा ही आसान है। सबसे पहले क्या करेंगे कि आप जो संख्याएं दी गई हैं उसमें से सबसे छोटा जो पावर होगा उसे आप कॉमन करेंगे। भाई ये कॉमन कर लिया।
तो अगर छह पे पावर पच्चीस अगर कॉमन कर लिए, इसका मतलब कि इसमें से हम पूरे कॉमन कर लिए तो यहाँ गुना में क्या बच गया, एक बच गया। फिर प्लस छह पे पावर छब्बीस में से पच्चीस ठो हम ले लिए तो भाई यहाँ से छह एक ठो बचा ना। छह पे पावर छब्बीस का मतलब है कि छब्बीस ठो छह है, उसमें से हम पच्चीस ठो छीन लिए, एक बचा ना। अब यहाँ कितना बचेगा, पच्चीस छीन लिए तो दो बचेगा, और वहां पे पच्चीस छीन लिए तो तीन बचेगा। छह पे पावर पच्चीस, यहां जाएगा एक प्लस छह प्लस छह का स्क्वायर छत्तीस और छह का क्यूब दो सौ सोलह, छह छह बारह अठारह एक उन्नीस और तीन एक चार एक पांच और दो, दो सौ उनसठ, और दोस्तों यहां आ गया छह पे पावर पच्चीस। अब आप यहां उत्तर लगाने से पहले बहुत कोई कंफ्यूज करते हैं इस क्वेश्चन में कि ये क्वेश्चन हम पहले भी समझा चुके हैं, ठीक है। अब देखिए यहां पे करना क्या है, पहले आप बेसिक सा बात समझिए। अगर तेरह गुना सात अगर कोई संख्या आता है, इसका मतलब है कि जो संख्या तेरह गुने सात होकर के आएगा वो संख्या तेरह से भी कटेगी और सात से भी कटेगी, है कि नहीं। तेरह गुने सात उसके बाद इक्यानवे, इक्यानवे तेरह से भी कट रहा है और सात से भी कट रहा है। उसी प्रकार से अगर हम इस संख्या को सॉल्व करेंगे तो कुछ तो मान आएगा बड़ा सा, और वह मान छह पावर पच्चीस से भी कटेगा और दो सौ उनसठ से भी कटेगा। तो हमारा ऑप्शन क्या दिया गया, दो सौ उनसठ, मार देंगे आंसर, ठीक है। सवाल का बेसिक की बात करें तो बहुत ही सामान्य सा बेसिक है। आप अगर थोड़ा सा समय दें तो मैं इसका कॉन्सेप्ट आपको समझा सकूं। देखिए कहता है यदि तीन पे पावर दर उन्नीस को दस से विभाजित किया जाए तो शेष क्या बचेगा। इस सवाल को अभी छोड़ते हैं और इसके बेसिक को समझते हैं। जैसे मान लीजिए आपके सामने एक सवाल आता है तीन सौ अंठावन, इसको कहा जाए कि भाई दस से आप भाग करो तो आप इसको आसानी से भाग कर सकते हो, और आप कहें कि सर इसमें शेष आठ बच जाएगा, शेष क्या बच जाएगा इसमें आठ बच जाएगा। अगर आपको हम कहें कि सात सौ नवासी को आप क्या करिए दस से भाग करिए, तो आप इसे भी बड़े आराम से भाग कर सकते हैं और शेष निकाल सकते हैं, और आपका शेष निकल करके आएगा नौ। तो सीखने वाली बात दोस्तों ये है कि अगर हम तीन सौ अंठावन को भाग करेंगे तो तीन सौ पचास तक हम आसानी से भाग कर सकेंगे, ठीक है। और अगर हम सात सौ नवासी को भाग करेंगे तो सात सौ अस्सी तक आसानी से भाग कर सकेंगे। तो हम दोनों स्थिति में देख रहे हैं कि जो अंतिम अंक है यानी जो इकाई अंक है वही हमारा शेष आ रहा है। तो इस सवाल में अगर हम ये ज्ञात कर लें कि भाई इसका शेष क्या होने वाला है, यानी तो दोस्तों इस सवाल में हम ये कर सकते हैं कि भाई तीन पे पावर दो हजार उन्नीस, इसमें अगर हम इसका इकाई अंक निकाल लें तो वही इसका उत्तर आ जाएगा, क्योंकि इसका जो भी मान आएगा उसको दस से भाग करेंगे तो सबसे लास्ट में जो अंक रहेगा वही शेष बचेगा। आइए देखते हैं।
तो दोस्तों करना क्या वो समझिएगा। इकाई अंक निकालने का एक बहुत ही बेहतर तरीका होता है कि अगर आपको दो, तीन, सात या आठ, दो, तीन, सात या आठ दिखे कहीं पर भी और उस पर जो भी पावर दिखे उसके पावर को आप चार से भाग कर दीजिएगा। और चार से भाग करने के लिए पूरे को भाग नहीं करना है, अंतिम दो अंक को भाग करना है। तो उन्नीस को चार से काटोगे तो भाई सोलह कट जाएगा और शेष कितना होगा दोस्तों, शेष बच जाएगा हमारा तीन। अब इस शेष को उठा करके यहाँ जो संख्या है उस पर हम लगा देंगे तो तीन पे पावर तीन हो दोस्तों होता है सत्ताईस। अब बताओ कि इकाई में क्या दिख रहा है हमको, इकाई अंक में क्या दिख रहा है, सात दिख रहा है, यानी इसका उत्तर दोस्तों कितना हो जाएगा, सात। आई बात समझ में, ठीक है।